बिहार को अब तक विशेष राज्य का दर्जा क्यों नहीं मिल पाया है? जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार मौर्य और आप देख रहे हैं maurya technical support YouTube channel, जिसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बिहार विशेष राज्य के दर्जे की मांग क्यों करता रहा है, विशेष राज्य के दर्जे का मतलब क्या होता है, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा न देने के पीछे केंद्र सरकार के क्या तर्क होते हैं, केंद्र सरकार क्या कहती है और इसके साथ ही राजनीतिक कारण क्या है जिसके कारण कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिल पाता है। तो ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि बिहार विशेष राज्य के दर्जे की मांग क्यों करता रहा है। दोस्तों, आप सभी लोग जानते होंगे कि बिहार भारत के सबसे गरीब राज्यों में से एक है और भारत में जो सबसे ज़्यादा अशिक्षित राज्य है, यानी कि जो सबसे कम शिक्षित राज्य है, वो बिहार है। ठीक है, बिहार में हर साल बाढ़ आता है। गंगा का जो ऊपरी इलाका है, यानी कि जो नॉर्थ बिहार है, उसमें हर साल बाढ़ आता है। हर साल कोसी नदी जो होती है वो अपना रास्ता बदलती है और भी कई सारी नदियां हैं जो कि हमेशा बाढ़ लाती है और उधर जान माल का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। इसके अलावा बिहार में जितनी भी औद्योगिक क्षेत्र था, यानी कि वैसी सिटी थी, वैसे शहर थे जहाँ पे फैक्ट्रियाँ थी, जैसे कि टाटा नगर हो गया, बोकारो स्टील सिटी हो गया, ये सब झारखंड में चले गए जब बिहार का बंटवारा हुआ। वर्ष 2000 में जब बिहार और झारखंड का बंटवारा हुआ तो जो फैक्ट्रियों वाले जगह थे जहाँ पर बहुत ज़्यादा रोजगार मिलता था, वो सब झारखंड में चले गए और बिहार में कुछ भी खास नहीं बच गया। बिहार में बहुत ज़्यादा अशिक्षा है, बिहार में कोई खास फैक्ट्री नहीं है, इसलिए यहाँ के लोगों को काम करने के लिए गुजरात और महाराष्ट्र जैसे शहरों में जाना पड़ता है। वहाँ पर जाकर के काम ढूंढना पड़ता है, वहाँ पे लेबर का काम करते हैं। ठीक है, और एक तरह से कहते हैं कि वो प्रवासी मजदूर बन करके अपने ही देश में रह जाते हैं। तो वर्ष 2005 के बाद बिहार सरकार जो है वो मांग करने लगी कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए। जब विशेष राज्य का दर्जा मिलेगा तो केंद्र सरकार से अधिक ज़्यादा फंड आने लगेगा बिहार में विकास करने के लिए। इसके साथ ही जो बिहार में टैक्स लगते हैं केंद्र सरकार द्वारा, वो सब कम हो जाएंगे, जिससे कि बहुत सारी फैक्ट्रियां जो हैं वो बिहार में खुल सकती हैं। और जब बिहार में फैक्ट्रियां खुलेंगी तो क्या होगा कि बिहार में जब फैक्ट्रियां खुलेंगी तो बिहार के लोगों को यहीं पर रोज़गार मिल जाएगा, तो उनको बाहर में काम करने के लिए नहीं जाना पड़ेगा और यहाँ के जो लोग हैं वो यहीं पे काम करते रह जाएंगे और बिहार की जो आर्थिक स्थिति है वो सुधरने लगेगी।
तो इस तरीके से बिहार के लिए विशेष राज्य के दर्जे की मांग इन्हीं कारणों से की जाती है। अब थोड़ा सा ये समझ लेते हैं कि विशेष राज्य के दर्जे का मतलब क्या होता है। तो वैसे राज्य जो कि सामाजिक, आर्थिक और भौगोलिक रूप से पिछड़े हुए होते हैं, उनको बाकी राज्यों की तरह मुख्य धारा में लाने के लिए विशेष राज्य का दर्जा दिया जाता है। और जिन राज्यों को विशेष राज्य का दर्जा मिल जाता है उनको केंद्र सरकार से अधिक फंड मिलते हैं, अधिक उनको ज़्यादा पैसे मिलते हैं जिससे कि वो अपने यहाँ विकास कर सके। और इसके साथ ही केंद्र सरकार द्वारा जो राज्यों पर टैक्स लगता है, जैसे कि आयकर, निगम कर, सीमा शुल्क, ये सब क्या होते हैं कि कम लगने लगते हैं, इन पर रियायतें मिलने लगती हैं। तो जिन राज्यों को विशेष राज्य का दर्जा मिल जाता है वहाँ पर उनकी राज्यों की आर्थिक स्थिति सुधरनी शुरू हो जाती है। बाकी विशेष राज्य के बारे में मैंने पहले ही एक वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहाँ से आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। तो अब बात करते हैं कि केंद्र सरकार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा क्यों नहीं देती है, इनके पीछे केंद्र सरकार के क्या तर्क हैं। तो हमें पहले ये समझना होगा कि विशेष राज्य का दर्जा किन राज्यों को दिया जाता है। तो मुख्यतः वैसे राज्य जो कि पहाड़ी हों या जो दूरगामी हों, यानी कि वो बहुत ज़्यादा कटे हुए हों, बहुत ज़्यादा दूर हों, ठीक है, या पहाड़ी इलाके पे हों जहाँ पर कि आसानी से नहीं पहुँचा जा सकता। इसके अलावा वैसे राज्य जो कि पड़ोसी राज्यों की सीमाओं से जुड़े हुए हों और वहाँ पे हमेशा कन्फ्लिक्ट होता रहता हो, वो मतलब एक तरीके से कहें कि विशेष हो उस सीमा से सटे होने के कारण। इसके अलावा वैसे राज्य जो कि आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए हों, जहाँ पे बहुत ज़्यादा जनजाति रहती हो, जहाँ की जनसंख्या घनत्व बहुत कम हो, वैसे राज्यों को भी विशेष राज्य का दर्जा दिया जा सकता है। तो केंद्र सरकार ये कहती है कि बिहार जो है वो पहाड़ी इलाके पे नहीं है, वो ऐसे जगह पे नहीं है जहाँ पर कि कोई जा नहीं सकता, मतलब कोई मतलब उनका कहना है कि बिहार जो है वो एक प्लेन पे बसा हुआ है और ये पहाड़ी इलाका नहीं है या फिर देश से कटा हुआ इलाका नहीं है, यानी कि नॉर्थ ईस्ट की तरह नहीं है कि देश से कटा हुआ हो, या फिर उत्तराखंड की तरह नहीं है कि पहाड़ी इलाका हो, इसलिए बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया जाता है। अब बात आती है आर्थिक की, कि बिहार जो है वो बहुत गरीब है, तो इसके लिए केंद्र सरकार कह देती है कि हम बिहार में बहुत सारी योजनाएं चला दे रहे हैं, योजनाएं दे दे रहे हैं, हम बिहार को थोड़ा सा ज़्यादा फंड दे देंगे, ठीक है, स्पेशल पैकेज दे देंगे, उससे आप अपनी आर्थिक स्थिति सुधार लीजिए, हम आपको विशेष राज्य का दर्जा नहीं देंगे। हालांकि वर्ष 2005 से ही विशेष राज्य का दर्जा बिहार के लिए उठाया जा रहा है, लेकिन अभी तक बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला है। जब भी मांगा जाता है तो यही कह दिया जाता है कि हम आपको स्पेशल पैकेज दे देंगे, ठीक है, आप पहाड़ी इलाके पे नहीं हैं, इस तरीके से कह के इस बात को नज़रअंदाज कर दिया जाता है।
ये तो हो गया तर्क, ठीक है। अब बात करते हैं राजनीतिक कारणों की, क्योंकि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण यही होता है। तो वर्ष 2005 में जब नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बने थे, उस समय केंद्र सरकार में कांग्रेस की सरकार थी, ठीक है, केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी और बिहार में ये बीजेपी के साथ मिलकर के सरकार चला रहे थे, ठीक है। उस समय यहाँ पे दूसरे पार्टी की सरकार थी, केंद्र में दूसरी पार्टी की सरकार थी। ये मांग करते रहे और केंद्र सरकार ने विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया। वर्ष 2013 तक, वर्ष 2013 तक ये बीजेपी के साथ रहे, ठीक है। और वर्ष 2013 में या 13 के लास्ट तक कहें कि ये बीजेपी के साथ रहे और बीजेपी को उस समय इन्होंने छोड़ दिया। वर्ष 2014 में बीजेपी की केंद्र में सरकार बनी। जब केंद्र में बीजेपी की सरकार बनी तब तक नीतीश कुमार जी बीजेपी को छोड़ करके कांग्रेस और आरजेडी के साथ मिल करके बिहार में सरकार बना चुके थे, ठीक है। इसके बाद वर्ष 2017 के आसपास तक उन्होंने सरकार चलाई बिहार में आरजेडी और कांग्रेस के साथ। वर्ष 2017 में उन्होंने क्या किया कि वापस से वो बीजेपी के साथ चले गए, ठीक है। और जब वो बीजेपी के साथ गए तो केंद्र में बीजेपी की सरकार थी, राज्य में भी ये बीजेपी के साथ मिलकर के सरकार चला रहे थे। इसके बावजूद इन्होंने केंद्र सरकार के सामने प्रमुखता से ये बात नहीं रखी कि हमें विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। जब तक नीतीश कुमार जी विपक्ष में होते हैं, ठीक है, यानी कि केंद्र में दूसरी पार्टी की सरकार होती है और बिहार में ये दूसरी पार्टी के साथ मिलकर सरकार चला रहे होते हैं, तब तक ये पूरे जोर शोर से विशेष राज्य के दर्जे की मांग उठाते हैं। लेकिन जब केंद्र में इन्हीं की पार्टी की सरकार हो जाती है, जिनके साथ इनका गठबंधन होता है उसी की सरकार रहती है, तब वो ये मांग नहीं उठाते हैं। फिर ये वर्ष 2021 के आसपास तक बीजेपी के साथ मिलकर के इन्होंने सरकार चलाई, ठीक है, 21-22 तक इन्होंने सरकार चलाई। उस वक्त तक तक ये बीजेपी के ऊपर दबाव नहीं डाल रहे थे कि विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। फिर इसके बाद वो आरजेडी के और कांग्रेस के साथ चले गए, तब इन्होंने फिर से मांग उठाना शुरू कर दिया कि विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए, ठीक है। फिर अब जा कर के फिर से इन्होंने जस्ट लोकसभा 2024 के चुनाव से पहले ये बीजेपी के साथ चले गए, ठीक है। अब 2022 तक तो वो थे बीजेपी के साथ, लेकिन उस समय उन्होंने उतनी प्रमुखता से मांग नहीं उठाई। जब आरजेडी के साथ आ गए तो मांग उठाने लगे कि विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। और अब जब 2024 में इनके साथ मिल करके केंद्र में सरकार है, तब भी ये केंद्र सरकार पर इस तरीके का दबाव नहीं बना रहे हैं कि हमें आप विशेष राज्य का दर्जा दीजिए। इनकी पार्टी के जो दूसरे नेता हैं वो तो मांग कर रहे हैं कि मिलना चाहिए विशेष राज्य का दर्जा, लेकिन नीतीश कुमार जी के गठबंधन से केंद्र में सरकार बनी है। अगर नीतीश कुमार केंद्र सरकार से अलग हो जाएं, ठीक है, केंद्र सरकार को अपना समर्थन न दें, तो केंद्र सरकार, केंद्र की जो सरकार है या तो गिर जाएगी या फिर बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाएगी, ठीक है। तो वैसी स्थिति में भी ये दबाव नहीं बना पा रहे हैं केंद्र सरकार पर कि आप जो है वो हमें विशेष राज्य का दर्जा दीजिए।
ठीक है। और अभी तक जो शपथ ग्रहण होने के बाद इतने ज़्यादा बयानबाजी हो रही है, लेकिन अभी तक ये कोई बयान नहीं आया ऐसा कि बिहार को हम आगे विशेष राज्य का दर्जा देने के बारे में विचार कर रहे हैं या हम देंगे, ऐसा कुछ भी केंद्र सरकार की तरफ से नहीं कहा जा रहा है। तो अगर सबसे बड़ी बात कहें तो बिहार सरकार की जो इच्छा शक्ति है, ठीक है, बिहार सरकार के जो पावर्स हैं वो इस तरीके से उतना केंद्र पर दबाव नहीं बना पा रहे हैं ये कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिल पाए, ठीक है। अगर ये ढंग से दबाव बनाए तो शायद ये पॉसिबल है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दे दिया जाए। वैसे भी आप जानते होंगे कि हमारे देश में बहुत सारी जो चीज़ें होती हैं इस तरीके की, वो राजनीतिक फ़ायदे और नफ़ा नुकसान देख करके ही की जाती है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक के बटन जरूर दबाकर वीडियो शेयर करें और हमारे वीडियोज़ के बारे में, चैनल्स के बारे में जो भी सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और हमारे वीडियोज़ को हर जगह शेयर कीजिए ताकि सब तक ये महत्वपूर्ण जानकारियाँ पहुँचती रहे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।